प्रयागराज यानी एक ऐसी धार्मिक नगरी जिसे तीर्थराज भी कहा जाता है। तीर्थराज प्रयाग में वोटिंग को लेकर जहां आम मतदाताओं में काफ़ी उत्साह देखा जा रहा है, वहीं साधु संत भी खासे उत्साहित हैं और सुबह सुबह ही वोट डालने के लिए अपने मठ, मंदिरों और आश्रमों से बाहर निकले हुए हैं। साधु संतों की सबसे बड़ी संस्था अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी जी भी ने भी अभी वोट डाला है। वोट डालकर वो बाहर निकले, उनसे जानते हैं। महाराज जी, सुबह सुबह ही आप आए हैं वोट डालने के लिए।
जी बिल्कुल, सुबह वोट देना चाहिए, सबको वोट देना चाहिए और वोट देने का हमारा लोकतंत्र अधिकार भी है। और वोट लगभग मुझे लगता है कि सुबह सभी लोग चाहते हैं सुबह वोट हो जाए, तो लोग नाश्ता जलपान बाद में करते हैं, पहले वोट देते हैं। हम भी यही किए हैं, अब वोट दे के जा रहे हैं।
महाराज जी, सुबह सुबह का वक्त जो होता है संतों का, वो भजन कीर्तन पूजा अर्चना का होता है, तो उस दौरान आप बाहर निकले, क्या कुछ आपके मन में चल रहा था जब आप वोट डालने के लिए सेंटर पर आए तो मन में क्या कुछ चल रहा था?
देखिए, भजन पूजन एक अलग चीज़ है, वोट देना एक अलग चीज़ होती है। हम सुबह हमारी दिनचर्या पूरी करके हम वोट देने आए हैं, पूजा करके आए हैं। देखिए, छः राष्ट्र का हित हो, विकास हो, ये सोचना चाहिए हर हर मतदाता को। जाति व्यवस्था पे, धर्म व्यवस्था पे वोटिंग नहीं होना चाहिए। विकास के नाम पर वोट होना चाहिए और राष्ट्र हित में होना चाहिए।
महाराज जी, जो मौजूदा सरकार है, नरेंद्र मोदी की सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, इसने राम मंदिर को लेकर बड़े बड़े वायदे किए थे और कहा था कि हम राम मंदिर के लिए ठोस पहल करेंगे। इस बार के घोषणा पत्र में भी राम मंदिर को रखा गया है। आपको उम्मीद है कि जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार अगर बनती है तो वो राम मंदिर के लिए कुछ करेगी?
देखिए, मैंने पहले भी आपसे कहा कि राष्ट्र हित में वोट देना चाहिए है। मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ, राम मंदिर के मुद्दे पे मैं आप बात सहमत हूँ, जो हिंदू है सोचता है, लेकिन निराश हो गया वो, अब वो सर्वोच्च न्यायालय पे
मतलब जो मौजूदा सरकार है उससे कोई उम्मीद बची है या नहीं मंदिर को लेकर?
नहीं बची है, इस माने रूप में नहीं बची है, राम मंदिर के मुद्दे पे नहीं बची हुई है।
अभी जब आप वोट डालने गए तो ये चीज़ आपके मन में थी?
नहीं, मुझे हमने पहले पहले कहा है कि भारत का विकास और राष्ट्रहित, दो चीज़ें देखी है मैंने, बस केवल उसी वोटिंग किया।
महंत नरेंद्र गिरी का ये कहना है कि राम मंदिर उनके लिए एक बड़ा मुद्दा था, लेकिन उससे मौजूदा सरकार से उन्हें निराशा हुई है। हालांकि उन्होंने राम मंदिर मुद्दे पर वोट नहीं किया है, उन्होंने राष्ट्रवाद और विकास के मुद्दे पर वोट डाला है। कैमरा पर्सन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, प्रयागराज।